हेलो एवरीवन, स्वागत है मेरे चैनल में दोस्तों। और हर साल की तरह इस बार भी ट्रेडिंग जो है मुहूर्त रखा गया है वो एक नवंबर को रखा गया है, छह बजे से और सात बजे तक रखा गया। दोस्तों हर साल की तरह उसमें भी आपको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। और सबसे पहले समझ लेते हैं कि ट्रेडिंग का मुहूर्त ये क्यों रखा गया है, क्या वजह है इसके पीछे, ये रीत आगे बढ़ती क्यों जा रही है दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें, ताकि वीडियो ऐसी मैं आपके लिए लगातार बनाता रहूँ। Subh Muhrat क्यों शुरू किया गया ट्रेडिंग में, इसमें सबसे पहले मैं बता देता हूं कि कोई भी स्टॉक बाय करना या सेल करना, जैसे एक शुभ मुहूर्त होता है ना, तो ट्रेडिंग के अंदर इसको शुभ माना गया है। भी आप किसी भी स्टॉक को बाय कर सकते हैं, किसी स्टॉक को सेल कर सकते हैं, उस चीज के लिए शुभ मुहूर्त रखा गया था दोस्तों। तो इसमें क्या गया, क्या किया गया था, बीएसई ने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर इसकी शुरुआत की थी और एनएसई ने उन्नीस सौ बानवे के अंदर शुभ मुहूर्त ट्रेडिंग को फॉलो किया था दोस्तों। तो उन्नीस सौ सत्तावन से ये रीत चलती आ रही है दोस्तों। इस दिन को अच्छा माना जाता है, शेयर खरीदना होता है, बेचना होता है, हर लोग इसमें, हर जितने भी लोग हैं इसमें इन्वेस्टमेंट करना पसंद करते हैं दोस्तों। तो ये क्यों शुरू किया गया था, इसके पीछे का राज जो है रीजन जान लीजिए दोस्तों। जो मारवाड़ी लोग थे ना, जो मारवाड़ी के लोग समझते हैं ना, मारवाड़ी लोग समझते थे कि घर में पैसा आना चाहिए, लेकिन गुजराती लोग समझते थे भी हमें कहीं पैसा इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो मारवाड़ी लोग क्या करते हैं, जो मारवाड़ी लोग हैं शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो दोस्तों सेल करते हैं किसी चीज को, मतलब स्टॉक को सेल कर दिया, घर में पैसा आएगा, अच्छी बात है। लेकिन गुजराती लोग क्या सोचते हैं इसी बारे में कि इस स्टॉक में हमने इन्वेस्टमेंट करनी है, पैसा इन्वेस्टमेंट करना है ताकि ये लॉन्ग टर्म में जाए और हमें पैसे अच्छा डबल ट्रिपल या जितना भी गुना, दस गुना बीस गुना पैसा करके दे के जाए। और इसलिए बाय सेल बाय सेल तो एक ट्रेडिंग का शुभ मुहूर्त रखा गया था दोस्तों। और इस दिन भी अकाउंट्स की एक पूजा होती है जिसे हर लोग करते हैं, हर विश्वकर्मा डे भी इसमें होता है। तो दोस्तों इस दिन स्टॉक को खरीदा जाता है, बेचा जाता है। इसी साल इसमें मैं बता देता हूं एक दूसरी बात आपको, ठीक है। इस दिन शेयर शेयर खरीदना अच्छा होता है, बहुत ही अच्छा होता है। ट्रेडिंग का शुभ मुहूर्त होता है दोस्तों, छह से सात का जो रखा गया है। इस दिन आप पूजा करके किसी भी स्टॉक में अच्छी तरह से एनालिसिस करके वहां से आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं दोस्तों। लक्ष्मी की पूजा होती है इस दिन, तो हर बंदा यही सोचता है कि घर में लक्ष्मी आए, समृद्धि का जो है दोस्तों, लक्ष्मी, हर बंदा यही चाहता है कि पूजा करने के बाद स्टॉक बढ़े या मनी आपके पास आए, पैसा आपके पास आए दोस्तों। बीच बीच में आपको वीडियो को दोस्तों अगर किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अच्छा, इसमें सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि सबसे ज्यादा लोग उन्हीं नुकसान उन्हीं लोगों को होता है जो स्टिक को फॉलो करते हैं, जैसे कि जो लोग में अफवाहें फैलाते हैं, जो बाजार में अफवाहें फैलाते हैं स्टॉक मार्केट के प्रति, वो ये अफवाह होती है कि लोगों, लोगों का मानना अक्सर ये होता है कि आप अगर जैसे इलेक्ट्रिक में जैसे ज़्यादा ज़्यादा बल्ब बिक रहे हैं, सेल हो रहे हैं, लाइट्स है, लड़ी है या किसी प्रकार की जितनी भी और ये इलेक्ट्रिक आइटम है, ये सेल हो रही है तो बाजार ऊपर जाएगा, तो इलेक्ट्रिक वाला कोई भी शेयर खरीद लीजिए दोस्तों। तो इस प्रकार से जैसे ये बम मतलब इसमें मैं एक बात और बताना चाहता हूँ, इलेक्ट्रिक के प्रति है, टायर है, गाड़ियाँ ज़्यादा से ज़्यादा सेल होती हैं तो इसका स्टॉक ऊपर जाएगा। तो इस प्रकार की बहुत सारी अफवाहें होती हैं जिस जिसको आप फॉलो करके, उनकी टिक फॉलो करके आप वो शेयर बाय कर सकते हैं दोस्तों। बाय बाय नहीं करना है, आप खुद एक एनालिसिस बनिए दोस्तों, एनालिसिस करके आप बेस करिए, आपके खुद के बेस पे ट्रेडिंग सेटअप बनाइए, वहां से आप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करिए और वहां से ही आप एक अच्छे ट्रेडर बन सकते हैं और अच्छी इन्वेस्टमेंट के साथ आप दोस्तों वहां से बाय खरीद बाय कर सकते हैं, या आप सेलिंग में जाना चाहते हैं दोस्तों वहां से आप सेल भी कर सकते हैं। लेकिन आप खुद एक एनालिसिस करने के बाद ही ट्रेड में जाएं, स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करें। तो दोस्तों आपको भी Subh Muhrat की बहुत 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 बधाई और दीपावली की शुभकामनाएं दोस्तों। आपको आपका दिन भी शुभ हो और ट्रेडिंग में आप अच्छा प्रॉफिट कमा सको। तो थैंक यू दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें।